साथियों नमस्कार, स्वागत है टू चैनल LIC MISSION पर। साथियों, आज के विषय पर जिस पर मैं चर्चा करने जा रहा हूं वो विषय है OBJECTION HANDLING। अक्सर ऐसा होता है कि OBJECTION जब भी आते हैं हमारे हमारे व्यवसाय को लेकर तो हम उसका जवाब नहीं दे पाते, या तो हम जवाब जानते हुए भी हम ये सोचते हैं कि कहीं उसको बुरा ना लग जाए। बीमा धारक को हम सेटिस्फाई नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हमारा व्यवसाय नहीं बढ़ता है। ऐसे में हम क्या करें? साथियों, अक्सर ऐसा होता है कि हम अपने जिस विषय पर बात करने जा रहे हैं, जिस बीमा धारक से बात करने जा रहे हैं, उससे हम उन सब विषयों पर बात नहीं करते पहले जिस पे हमें करना चाहिए। जैसे उसकी जरूरत जरूरत क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है, उसकी हम फाइनेंशियल प्लानिंग कैसे करें। जब तक हम कुछ चीज़ें, कुछ बातें हम अपने बीमा धारक जो संभावित है अगर उससे नहीं पूछते हैं तो हमें ये पता ही नहीं चलेगा कि वास्तव में हम उसे बीमा दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, या वो बीमा ले सकता है कि नहीं ले सकता है। अगर कुछ सवाल हम पहले कर लें तो हमें इस बात का जवाब अपने आप मिल जाएगा कि हम बीमा धारक को वास्तव में बीमा दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। जैसे कुछ सवाल हैं, सवाल जो करना चाहिए बीमा धारक से, पहला सवाल यह है कि हम उससे उसकी आय के बारे में पहले जानने की कोशिश करें कि वो उसकी आय कुछ है भी या नहीं है। अगर आय है तो कितनी है और उसकी सालाना आय को हम कैलकुलेट करें, फिर कम से कम उसके 15% सेविंग इंश्योरेंस के रूप में ले आने का प्रयास करें, मिनिमम 15%। उसके बाद फिर ये जरूरत देखें कि उसके फैमिली में कौन-कौन लोग हैं, पत्नी है, बच्चे हैं, उनकी एजुकेशन चल रही है या किस स्टैंडर्ड में है, इसकी जानकारी हमें होनी चाहिए। बेटा है या बेटी है, इसकी भी जानकारी हमें करना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ों की जानकारी हम करते हैं तो हमें उसके फाइनेंशियल प्लानिंग को करने में आसान होगा। अक्सर होता क्या है कि हम बिना कुछ जाने हम बीमे की बात करना शुरू कर देते हैं। आवश्यकता जब तक हम क्रिएट नहीं करेंगे तब तक हम उस चीज को, उस बीमा धारक संभावित जो है उसको दे नहीं सकते हैं। तो हमें जानने की जरूरत है। तो ये सब चीजें अगर हम पहले से जान लें या पूछ लें तो हम उसके बारे में विचार करें कि इस व्यक्ति को हम क्या दें जिससे इसको सूट भी करेगा और आवश्यकता पर इसको जरूरत पड़ने पर ये पैसे मिल जाएँगे। अगर ये सब चीजों को हम सवाल कर लेंगे तो हमारे लिए बीमा चुनना आसान हो जाएगा। ये आसान होगा कि हमें कौन सा बीमा इसको देना चाहिए, इसकी आवश्यकता कब है और पूरी हो जाएगी हमारे बीमा दे से। इनकम इसलिए जानना जरूरी है कि ये आधार बनेगा कि हम इससे कितना प्रीमियम ले सकते हैं। जब भी प्रीमियम की बात करें तो मंथली की बात करें, मासिक प्रीमियम लेने की अगर बात करेंगे तो चीजें आसान हो जाती हैं बड़े प्रीमियम निकालने के लिए। अक्सर हम जब सालाना प्रीमियम की बात करते हैं तो लोग घबरा जाते हैं। कारण क्या है घबराने का? जितने भी लोग आज इनकम करते हैं तो अपने अकाउंट में कोई बैंक बैलेंस नहीं रखते हैं। जितने भी आय करते हैं वो सारे अपनी जरूरतों में, अपने परिवार की जरूरतों में उसे खर्च कर देते हैं, जिसकी वजह से हम उस पैसे को यूटिलाइज नहीं कर पाते जो सही जगह होना चाहिए।
अगर हम कोई इनकम कोई व्यक्ति कर रहा है, बीस हज़ार कर रहा है, पचास हज़ार कर रहा है, हम उसके फाइनेंशियल प्लानिंग के तहत उसको कितना महीने सेविंग करना चाहिए, ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके आधार पर हम उस व्यक्ति को उसको बीमित करें, उसको बीमा दें उसकी आवश्यकता को देखते हुए, जिससे क्या होगा कि हम एक बड़े बीमे निकाल भी पाएँगे और प्रीमियम भी हम अच्छे खासे ले आ सकते हैं। अक्सर होता है कि हम बीमा धन की बात करते हैं लोगों से जाकर कि आप पाँच लाख का बीमा लीजिए, दस लाख का बीमा ले लीजिए। नहीं दोस्तों, अगर हम ऐसा बात करेंगे तो हम बीमा तो ला सकते हैं, लेकिन प्रीमियम नहीं ला सकते हैं। प्रीमियम लाने के लिए ज़रूरी है कि हम उसकी आवश्यकताओं को समझें और उस आधार पर प्रीमियम लें जिससे हमारी आय भी बढ़े और उसकी ज़रूरत भी पूरी हो। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम उसके प्रीमियम निकालने के लिए उससे आय को जान लें। रही बात OBJECTION HANDLING की, तो बहुत सारे लोग किसी भी बीमे को लेने के लिए बीमे से भागते हैं, दूर भागते हैं। ऐसा लगता है कि बीमा आप ना देकर उसे कुछ और चीज़ देने जा रहे हैं जो एक बर्डन है उसके लिए। तमाम तरीके के बहाने बताता है। बीमा के नाम सुनते ही ऐसे सवाल खड़ा कर देता है, ऐसे वो परिस्थिति बता देता है कि हम आप बोल ही नहीं पाते कि बीमा इसको दें या मना कर दें। ऐसा सिर्फ बीमे के साथ होता है। अगर आप किसी और चीज़ों की बात करेंगे, उसे बताइए कि आपके पैसे यहाँ डालने से इतना मिल जाएगा, इतने कम समय में ये मिल जाएगा, तो हर हाल में वो पैसे इकट्ठा कर लेता है। लेकिन बीमे की बात जब करते हैं तो मना कर देता है। क्यों? कारण क्या है कि हम बीमा समझाते नहीं, बीमा की आवश्यकता को समझाते नहीं, बीमा क्या है, जरूरत है आपकी, आपके परिवार के लिए क्या मायने रखता है, ये जब तक हम उसको नहीं बताएँगे तब तक वो बीमा नहीं लेगा। बीमा उसको समझाइए, बीमा का थीम समझाइए, बीमा का उद्देश्य समझाइए। पहले हमें आपका या हमारा उद्देश्य यही होना चाहिए कि पहले बीमे के बारे में बात करें, न कि किसी प्लान की। हम अक्सर क्या करते हैं, प्लान की बात करने लगते हैं और हमारा प्लान अगर बात करें तो मुश्किल से दो से चार मिनट, पाँच मिनट में ख़त्म हो जाता है। तो ऐसे स्थितियों में हम बीमे की बात न करके बीमे के उद्देश्य की बात करें, बीमे की आवश्यकता क्यों है, जब तक उसको क्रिएट नहीं करेंगे तब तक हम उस बीमे को नहीं दे पाएँगे। इसलिए साथियों, आवश्यकता को देखिए और उसके बाद बीमे की प्लानिंग करिए।